देखिए बेटा, नेक्स्ट एक्सरसाइज करने से पहले हम एक चीज़ समझते हैं। क्या है बेटा ये चीज़ है क्या, वो समझाने जा रहा हूँ मैं। ये है represent real number on the number line. बेटे इसको बहुत ही ध्यान से समझने की कोशिश करना, मैं समझाता हूँ कि ये होते कैसे हैं। मेरे बच्चे यहाँ पर जो आपने करना है वो किससे करना है ये बता देते हैं। ये है सक्सेसिव मैग्निफिकेशन, इस मेथड से करना है। बेटा मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है, बड़ा करके, आपको बड़ा करके दिखाना है। कई बार आपने देखा होगा मैग्निफिकेशन जो ग्लास होते हैं वो किस तरीके के होते हैं। आपने कई बार मैग्निफिकेशन ग्लास देखे होंगे, मैं आपको बता देता हूँ। वो इस तरीके से ग्लास होता है, इस तरीके का वो ग्लास होता है जिससे आप चीज़ों को मैग्नीफाइड करते हैं, बड़ा करके देखते हैं। तो वो कह रहा है कि उस तरीके से आपने जो है इससे आपने नंबर लाइन को लिखना है। अब जब हम इस तरीके से लिखते हैं तो मैग्निफिकेशन, तो पहले हम एक चीज़ नोट कर लें बेटा कि जो हमारा डेसिमल होता है, हमारा जो डेसिमल होता है मेरे बच्चे, उसका जो नंबर सिस्टम होता है, नंबर जो हमारा डेसिमल नंबर सिस्टम है वो टेन पार्टीशन पे चलता है मेरे बच्चे। सर ये क्या कहना चाह रहे हो बेटे? यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारे पार्टीशंस होते हैं वो टेन पार्टीशंस पे काम करता है, उसको उस तरीके से हम समझते हैं। देखो मैं आपको ना एक नंबर लाइन बताता हूँ, उससे पहले जैसे कि आपने एक लाइन ले ली, ये आपके पास ये एक लाइन आ गई, ठीक है। अब इस लाइन के अंदर आप ये ध्यान रखो, जैसे यहाँ पर जो नंबर है, जैसे ये क्या है, मान के चलो ये वन है, यहाँ मान के चलो टू है, ये थ्री है, ये फोर है। तो जैसे आपको वन और टू के बीच में कोई नंबर फाइंड करना ना मेरे बेटे, तो उसके बीच में भी क्या होते हैं, पार्टीशंस होते हैं। क्या होते हैं, पार्टीशन होते हैं। बात समझ रहे हैं? तो ये जो पार्टीशंस होते हैं, यहाँ जो ये पार्टीशंस निकल के आते हैं, यहाँ पर ये जो पार्टीशंस निकल के आते हैं, ये हम कितने हिस्सों में डिवाइड करते हैं, ये टेन हिस्सों में डिवाइडेड करते हैं। मेरी बात समझ पा रहे हैं? ये इस तरीके से इसके टेन पार्ट्स करते हैं। ये हमारा डेसिमल सिस्टम चलता है, ये ऐसे। तो ये हमारे पार्टीशंस के हिसाब से चलते हैं। देखो मैं ना आपको एक चीज समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे आपको एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। मान के चलो यहां से लेके यहां तक आपका एक नंबर लाइन है, ये है वन और ये है टू, ये नंबर लाइन है। अब इसके बीच में क्या-क्या नंबर हो सकते हैं सर? One point one, one point two, हाँ, लेकिन मैंने आपको ना एक तरीका समझा रखा है कि बेटा इस नंबर को आप क्या करो, इसको आप आर डिनोट करो और इसको आप क्या करो मेरे बेटे एस। कोई चीज ना रटनी नहीं है, समझनी है। देखो ये आर हो गया और ये एस हो गया। तो मैंने आपको कहा था ना कि डी की वैल्यू निकालनी होती है, तो डी कैसे निकलता है, एस माइनस आर अपॉन में एन प्लस वन। तो हमें इसके बीच में कितने नंबर चाहिए, दस नंबर चाहिए। तो सर यहाँ एन की वैल्यू कितनी है, सही है जी। तो ये जो बीच में जो नंबर आई, क्योंकि ये जो लास्ट नंबर होगा ये दसवां नंबर होगा, ठीक है। तो एन कितना हो जाएगा आपका नाइन। तो ये क्या बना आपके पास, क्योंकि दस नंबर बन जाएंगे पीछे, तो ये कितने नंबर हो जाएगा, ये हो जाएगा बेटा two minus one nine plus one. तो ये कितना मेरे बच्चे निकल के आया, वन अपॉन टेन। तो डी की वैल्यू कितनी निकल के आई, डी की वैल्यू निकल के आई सर जीरो पॉइंट वन। मेरी बात समझ में आ गई मेरे बेटे। अब आप क्या कर सकते हो, यहां पर जो नंबर लिखना है तो वो देखो ध्यान से, आर आपका पहला नंबर है वो कितना हो गया वन। तो अब जो नेक्स्ट नंबर होगा वो क्या होगा, आर प्लस डी होगा ना, तो ये तो वन है प्लस जीरो पॉइंट वन कितना हो गया वन पॉइंट वन। तो ये मेरे बच्चे यहाँ पर जो नंबर निकल के आएगा वो क्या निकल के आया वन पॉइंट वन। तो नेक्स्ट लिखते हैं, तो ये क्या हो जाएगा आर प्लस टू डी, तो ये क्या हो जाएगा R plus D plus D, तो कितना मेरे बच्चे 1.1 ये यहाँ पे प्लस और ये कितना है 0.1, तो ये मेरे बच्चे कितना आ जाएगा 1.2। तो इस तरीके से आपके ये नंबर निकल जाएंगे। यहाँ क्या आ जाएगा 1.2। ऐसे ही फर्दर्स नंबर आप निकाल लेंगे और ये आपके पास नंबर आ गए। ये नंबर आपने फाइंड आउट कर दिए। मेरी बात समझ में आ गई? यहां से आप इस तरीके से नंबर्स आप फाइंड आउट कर सकते हैं और इस तरीके से आप जो है इनकी वैल्यूज को नंबर लाइन पे दिखा सकते हैं। अब क्या होता है कि अब हम चाहते हैं कि हम ये चाहते हैं कि नंबर जो हमें मिले, हम नंबर चाहते हैं इन दोनों के बीच में, यानी कि ये नंबर है। अब हम ये चाहते हैं कि 1.12 ये नंबर लोकेट किया जाए। सही है जी। अब ये नंबर अगर हमें लोकेट करना है तो सर ये 1.12, तो मेरे बेटे आप ध्यान से समझो कि ये जो नंबर है 1.12 ये किसके बीच में आएगा बताओ। ये आपके क्या होगा कि ये आपके पास आएगा 1.1 और 1.2 के बीच में। क्लैरिटी आ रही है? तो मेरे बच्चे आपने अब फिर एक नंबर लाइन देखनी है और उस नंबर लाइन पर आपने ये नंबर लिखना है 1.1 और ये जो लास्ट नंबर है आपका 1.2। तो अब हमें ये फाइंड आउट करना है, जैसे ये देखना है तो मैग्निफिकेशन जो होगा वो और बारीकी में जाएगा, तो 1.1 और 1.2, फिर इसके फर्दर 10 नंबर्स हैं, तो मेरे बच्चे ये लास्ट नंबर होगा। तो यहाँ पर फिर आप इसे क्या मान लो, इसको मेरे बच्चे आर मान लो और मेरे बेटे इसको क्या मान लो, आस एस मान लो। तो आपको पता ही है मेरे बेटा डी आप कैसे निकालोगे, S minus R N plus one. तो यहाँ तो जो लास्ट नंबर तो 10 है ही, तो बीच में 9 ही नंबर रह गए। तो यहाँ एन की वैल्यू कितनी होगी मेरे बेटे, 9। तो एस कितना है मेरे बेटे, एस है आपका 1.2 और आपका आर कितना मेरे बच्चे 1.1, एन प्लस वन, तो 9 प्लस वन, ठीक है मेरे बेटे। तो ये क्या वैल्यू निकल के आ गई, इसको इससे माइनस करेंगे आप, तो माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ये आ जाएगा 0.1 अपॉन में 10, तो डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा 0.01। ये नंबर आ गया कि नहीं आ गया? तो मेरे बेटा आपका तो आर जो नंबर था वो आर नंबर क्या था, वो आर नंबर था 1.1। तो मेरे बच्चे आर प्लस डी क्या होगा, तो आर प्लस डी होगा सर 1.1 प्लस 0.01, तो इसको ऐड कर लो तो क्या आ जाएगा 1.11, ये आ गया। तो यानी कि ये वाला जो नंबर आया, ये नंबर आया 1.11, ठीक है जी। ऐसी बेटा आपका नेक्स्ट नंबर आ जाएगा आर प्लस टू डी हो गया, तो कितना हो गया R plus D plus D, ठीक है मेरे बेटा। तो ये कितना हो जाएगा 1.11 प्लस 0.01, ये कितना आ गया 1.12, ये निकल आया नहीं निकल आया? तो आप ऐसी फर्दर्स अपने नंबर निकाल सकते हैं 1.12, तो 1.13, 1.14, 1.15, 1.16, 1.17, 1.18, 1.19। तो मेरे बच्चे ये नंबर ये लोकेट हुआ कि नहीं हुआ? तो ये किसके बीच में था? ये इन दोनों के बीच में। यानी कि जैसे जैसे हम बारीकी में जा रहे हैं तो मैग्निफिकेशन ग्लास उसके और बारीकी में जा रहा है, लेकिन वो नंबर को डिवाइड करता है। मेरी बात समझ रहे हैं? अब आप कहते हैं कि सर ये जो 1.12 है, ठीक है ना, ये तो आपने बता दिया कि सर ये इसके इसके बीच में आता है, क्या हम और इसकी बारीकी में जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं। अब सुनो ध्यान से, अगर वो आपसे ये कह दे कि भाई आप जो है मुझे क्या करो 1.123 ये लोकेट करके दिखाओ, तो कर देंगे बेटा, कोई दिक्कत नहीं। अब सुनो ध्यान से, 1.123 मेरे बच्चे आप ये बताओ 1.123 किसके बीच में होगा? ये होगा बच्चे इन दोनों के बीच में। क्लैरिटी हो गई। तो यहां कहीं कोई नंबर होगा ना, तो अब यहां नंबर होगा तो मेरे बच्चे क्या करना पड़ेगा, यहां के लिए फिर आपको एक, एक नंबर लाइन खींचनी पड़ेगी। ये आपने नंबर लाइन खींच ली, तो ये आपका जो नंबर आया ये आया 1.12 और ये नंबर क्या था 1.13। इनके बीच में लोकेटेड होंगे नंबर। अब वो जो नंबर लोकेट होंगे वो लिख लेते हैं, तो वो जो नंबर होगा वो क्या होगा वो देख लेते हैं। तो आपने क्या करना है कि मैंने आपको बताया, तो ये तो आपका क्या हो गया आर, ये क्या हो गया मेरे बेटे एस। तो मैंने आपको बताया कि डी निकाल लीजिए आप, एस माइनस आर अपॉन में एन प्लस वन, यहाँ एन की वैल्यू 9, तो ये मेरे बच्चे एस कितना है, एस है आपके पास 1.13 माइनस 1.12 अपॉन में 9 प्लस 1, ठीक है। तो मेरे बच्चे इसको माइनस करने के बाद आपके पास क्या आएगा 0.01 अपॉन में 10, तो क्या नंबर निकल के आया, ये नंबर निकल के आया 0.001, ठीक है। तो मेरे बेटे आर की वैल्यू क्या निकली, आर की वैल्यू थी सर 1.12। तो नेक्स्ट क्या होगा, आर प्लस डी होगा बच्चे। तो यहाँ आर कितना है 1.12 प्लस डी कितना है, डी ये बेटा, आपने जो निकाला है तो ये आ गया zero point zero zero one, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी one point one two one. आ गई बात समझ में? तो मेरे बच्चे ये जो नंबर निकल के आया ये आया one point one two one. Clarity आ गई। इसी तरीके से आर प्लस टू डी निकालूंगा तो वो क्या हो जाएगा R plus D plus D, ठीक है मेरे बच्चे। आर प्लस डी क्या है वन पॉइंट वन टू वन और डी कितना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो वन पॉइंट वन टू टू, तो ये नंबर क्या निकल के आएगा वन पॉइंट वन टू टू। ये नंबर क्या आएगा ऐसे ही one point one two three, one point one two four, one point one two five, one point one two six, one point one two seven, one point one two eight और ये कितना आ जाएगा वन पॉइंट वन टू नाइन। तो लास्ट नंबर आपका ये आ गया। अब मेरे बेटा ये देखो मैग्निफिकेशन लाइन से ये नंबर आपको फाइंड हो गया। तो जो मैग्निफिकेशन है यानी कि सर ये जो मैग्निफिकेशन है ये क्या करता है और बारीकी में जाता है। मतलब ये ग्लास है ना एक तरीके से, जैसे जैसे जिस चीज़ को देखते रहते हैं उस चीज़ को वो क्या करता रहता है, वो उस चीज़ को बड़ा करता रहता है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पर कि जो भी आपको नंबर फाइंड आउट करने हैं तो वो टेन पार्टीशन में होते हैं, उसके हिसाब से वो चीज़ चलती चली जाती है। जैसे आपको ये नंबर निकालना है तो ये नंबर आ गया, किसी ने कहा वन पॉइंट वन टू तो ये इसके बीच में आ गया, और अगर ये नंबर चाहिए तो वो और इसके बीच में आ जाता है। यहाँ तक समझ में आ गया? ठीक है बच्चे।